हेलो गाइज वेलकम बैक एन्पियो का थेवरी सेक्षन का वीडियो नमबर फॉर में आप सारी के स्वागत है इस वीडियो में हम दो डिसकास करें कुछ स्पेसिफिक आइटम जैसे सब्सक्रिप्शन हुआ डोनेशन हुआ लिगेशी हुआ उसका ट्रीटमेंट रिसिप्ट है इस प्रकॉम्ट जैसे सब्सक्रिप्शन का मतलब कोई वी क्लब हो गया सोसाइटी उसके जो मेंबर रेगुलर्ली एन्नौर्पेमेंट करते हैं करेंगे जो सब्सक्रिप्सन होता है तो सबसे पहले इसका रिचल पयमेंट आगाउंट में त्रिटमेंट होगा देख लेते हैं एट चीनले तर्टिवेटेड यह यह एणली चाहिए किसी बीधियो मेंनश आफ इंकम सब्सक्रिप्स्क्रिप्स नहीं साइब प्नाएंगे उसका रेविब्स साइब होता है कि थिक तो इतना भी सबस्क्रिप्स मिलेगा का के डिखा जाता है debit side of the receipt and payment account a part from the amount of current year ну इसमें पास्च टेड्ले सबस्क्रिप्च Improvement एकांट में कहां तीक ते आप ईंकशच पूल सिंपली करने आपस्क्रिप्च ले विएक्ड अप्ले समस्क्रिप्सरों रेगुलर नेचर का होता है रेकरिंग नेचर का होता है इसलिए ये रिवेन्यु एटम हुआ वह इंकमेंड एक्सक्राइचर एकाउंड में केरिट सैड़ जाएगा ठीक है लेकिन इंकमेंड एक्सेट में कुछ भी बैठाते हैं तो ध्यान रखना कि वो प्रेजेंट येर का हुआ तो आप इसका ट्रीटमेंट देखते हैं सिन्स इटीजें मेजर सोर्स अफ इंकम अफ नौन ट्रेटिंग कंसर्ण एंड इज रेकरिंग इन नेचर देयर फोर सोन अन्द ऑप सब्सक्रिप्शन टूब सब्सक्रिप्शन एकाउंट में कितना दिखाएंगे यह सब्सक्रिप्शन एकाउंट बना के निकल सकता है सब्सक्रिप्शन एकाउंट कैसे बादनेगे सब्सक्रिप्शन समझा जब करेगें तो अगा क्या चीज़ कहा है तो अगर पिछला साल कुछ भी बाकी लगा हुआ है तो इसको रोपनाली बैलनस बोलते हैं डविट सैड़ अटाइए ठीक है तो अरो उसके बाखी लिटारие कि भी मिला हुआ तो सबसे पहले यह का स्टाटि में और सब्सक्रिप्शन साल भर में था payment account से पता चल जाएगा तो उसको kdset बैठा लेना है ठीक है कि सेट क्यों बैठाएंगी कि सब्सक्रिप्शन हम लोगों को होता है जरूरेंटि होता है कैसे अकाउट डेवी तु सब्सक्रिप्शन यहां क्या बना रहे हैं सब्सक्रिप्सिंग इंकम प्रेट या इसा हो सकता है कोस्टन में सब्सक्रिप्सिंग इंकम दिया होगा उसको निकालने को करेंगे तो कितना हुआ यह हम लोग को पता चल जाएगा ठीक है तो गया सब्सक्रिप्शन के दूसरा होता है लाइफ मेंबर सी फीस फीस पर्मानेंट मेंबर बढ़ने के लिए जो फीस कलेक्ट किया जाता है उसको लोगा लाइफ मेंबर सी फीस बोलते हैं और यह sudden knowledge extra का होता है मतला है एक ऐसे फ्सकेए है इसलिए कि और हुआ रिवेयन आइटेम नहीं हाथ है इसका है यह प्रखुट मेन्ट क्या होगा है मिलता है इसलिए हैनि साइडी और क्योंकि यह होता है रिवेयन आइटम नहीं होता है इसलिए सको इनकमेट एकाउंट में नहीं बैठाएंगे थेके मेंबर्स इफ ग्रांटेड तो एपर्सन फोर दा होल लाइफ इस पेशली चाल इस पेशल फीश चाल्ज फ्रोम हीम हर्ड इस परमने मेंबर बना उसके बाद पैसा लेंगो लाइफ मेंबर्स फीश होगा इटीचाइब वन्स इन ला ट्रीटमेंट लेकिन जब हम लगां कुछ यह वहां ट्रीटमेंट बाद जाएगा जाएगा उनली रेकरिंग रिशीप्ट मतलब रिवेन्यों रिशीप्त आर्डीटेड आज इंकम बट लाइफ मेंबर्स इनकुरिंग मतलब यह एक ही परमेंडा फिर फ्युचर में नहीं मिलने वाला है सेम मेंबर से ठीक है not agreeing in nature therefore the life members is capitalized so capitalize करना है केपिटलाइज करने का मतला वह balance sheet में capital fund के साथ जाके add हो जाएगा income and expenditure account में नहीं आएगा ठीक है एड़ेट with capital fund in balance sheet and not shown in income and expenditure account ठीक है अब आगे बढ़ते हैं इंडवमेंट फंड इसा फंड होता है जो हम लोग का होने वाला requirement है उसके लिए परते हैं थीक है इंडवमेंट और कौन बाहते हैं इस टैप सब्सक्राइब होस्पीटर इनुवर्सिटिटिस फॉर लॉंग टर्म ग्रोथ ऑफ दा ओर्गनाइजेशन इसको लाइवर्टी कि आप से दिखाते हैं ठीक है अब इसका हम लोग रिचिप्ट पेमेंट एकाउंट में टीटमेंट समर लेते हैं क कान्टिबिशन टॉट्स दिस फॉण इचन आइटम ऑप प्रषिप्ट एंद हैंस वन इस सब्सक्राइब किसी था कि कि इफित दो आइटम कि श ब्रेंट टॉ में जाता प्राइफिमेंट इब जाएंगा सिंसी कि इस सब्सक्राइब इस नौट स्वाट 237 कंड इस वाद ग बढ़ते हैं आगे donation donation भी अलग अधा टाइप का होता है कुछ होता है specific donation जो किसी particular purpose के लिए मिलता है जैसे donation for building अब कुछ होता है general donation general donation का मतलग पैसा मिला लेकिन purpose नहीं बताए गया ठीक है तो अगर specific donation है तो उसका treatment अलग है यह करके देख लेते हैं donation is the amount receipt from some person from company or any other body by way of gift किसी भी परसन से company से by way of gift मिला donation हो गया it is also an important item of receipt important item है जो receipt side हमनों दिखाते हैं ठीक donation किसी भी तरह का हो specific जाएगा it can be a two types two types का होता है पहला होता है specific donation it is donation receipt for a specific purpose for example donation for library donation for building it is capital receipt ठीक है अगर specific donation है तो capital receipt हो गया capital receipt है इसे लिए वो debit होगा receipt payment account में क्योंकि इतना भी receipt होता है capital item और revenue item सब receipt payment account में जाएगा ठीक है but not sign in income and expenditure account income and expenditure account में भूल से भी किसी भी तरह का capital item और non recurring item नहीं लिखना है ठीक है इसके बाद है general donation general donation मतला जहां purpose mention नहीं रहता है कि it is donation which is received not for some specific purpose किसी खास purpose लेने मिला इसका भी दो टाइप होता है ठीक है general donation of big amount जहां बहुत huge amount मिलता है जैसे 5 करोड 10 करोड मिल गया है ठीक है इस तरह का amount मिला तीटीटीटीटीटीटीट्स इसको capital receipt दिखा लेते हैं और capital receipt कहां जाता receipt payment और debit side और income and expenditure में तो जाए गए नहीं ठीक है balance sheet में जाएगा capital के साथ हो जाएगा general donation of small amount है ठीक है अगर small amount का जनल डोनेशन है तिसको हम लोग recurring मान लेते हैं रिस्टेंट पेमेंट में डिविट सेट बैठाएंगे और income and expenditure account में एक जाएगा और अगर डोनेशन फोर परपर बिल्डिंग है तो वह capital item हो गया capital item तो रिश्टेंट पेमेंट अगर में जाता ही है लेकिन income and expenditure अगर में नहीं जाता है ठीक है उसके बाद है लीगेशी के मतलब कोई भी परसन अपना विल के हिसाब से अपना सारा प्रोपर्टी स्कूल को डोनेट कर देता है वो सब होता हम लोग का लीगेशी ठीक है इस डाइमांट वीच इस डिसीप्ट बाई एन और अर्गनेशन एज पर दवील अफिश्ट परसन लेकिन यह पैसा कब मिलता है जिसने वील बने है उसका डेट के बाद ठीक है इस ट्रेटल एस एक यह पिटल रचेट यह केपिटल होता है इसले रचेप्ट अपर डेविट सब्सक्राइब लेकिन इंक्म में पका रचाइब करेंक देडिस आड़ी इस डेपिट प्रस्टेट अयांट इस तरह का diuंट कालेक्ट होता है ठीक है हर साल या हर मत ऐसा कालेक्शन होना पोसिबर प्लस करते हैं बढ़ते हैं आगे सेल अफ ओल्ड नीजपेपर और कोई भी ओल्ड नीजपेपर प्रियोडिकल्स बिकरी हो रहा है मेगजिन बिकरी हो रहा है तो वह एक तरह से स्क्रेप होता है इसलिए उसको रिसिप्ट पेइमेंट का डेविट सेट का बैठाएंगे और इंकम में एक्सपनिचर का केडी सेट बैठाएंगे ठीक है सिंपल सा ट्रीटमेंट है नेक्स्ट है से लफ ओल्ड है सेट्स कोई विकरी कर रहे हो ठीक है फॉर एक्जांपल हमारे पास एक फरनीचर है उसको हम विकरी कर रहे है फरनीचर का बुक भेलू मतलब हमारे सबसे उसका वेलू 10,000 था लेकिन विकरी किये 8000 में 2000 का लोस हुआ तो अगर फरनीचर विकर भी हो रहा है तो जितना कलेक्शन होगा जैसे हम 10,000 का 8,000 में विकरी कर रहे है तो कलेक्शन कितना हुआ एट थाउजन एट थाउजन हम रेशीपन पेमेंट का डेविट सेट दिखा देंगे ठीक है उसके बाद इंकम में इस परनीचर करते हैं खईते हैं तो वह सब अमां में 10,000 का फॉर्निचर हम 8,000 विकरी कर रहे है तो 2,000 का लोस हुआ इंकमेंट एक्सपेमेंट में 2,000 डेविट करेंगे और रेशीपन पेमेंट एकांट में 8,000 जो कलेक्ट हुआ उसको क्या करेंगे डेविट करेंगे यह का ट्रीटमेंट होता है ठीक है कि अधार आपके अधार प्रॉपिट कर शोर्ड एक्सपेमेंट एकांट अगर बूग बेचे तो लोस कब होगा प्रॉपिट से कम में बेचे है तो ठीक है इसेल्स में ध्यान रखना एक क्षैद वेच ऋगे हमलों का रिसिपाइन एकाउंट में आएगा लेकिन इंकम इंख्मेंटिश्य काउंट में नहीं आएगा ठीक है लेकिन बेचने के टाइम वहाँ प्रोफिट एन लौस हुआ है तो वह इंकम एंख्मेंटिश्य चैनल कशिब्त एकांट में जाता है प्रक्राइट केडिट लोंस भातों डेवीड ठीग है नेक्स्ट से लुफ स्पोर्स मेटेरियल ठीक है जाब इसपोर्स मेटेरियल मेटेंगे तो पैसा मिलेट प्लेक्ट होगा तो ईसको रिस्ट पेमेंट अग्यारिक से वाइव्ट अर पैसा मिलेगा तो रेगुलर हो या रेगुलर हो रेकरिंग नहीं देखते हैं लेकिन इंकम अपर तो रेगुलर है की नहीं तो इस तरह रेगुलर हो गया तो उसको क्या करेंगे तो सेल प्लू सिपसेटिट इंधक है इंकम करेंटेंगे और संवी गटसाइग ट सकौने म mention फैसे प्रडव इंसक जाए परसल में इंभाइट को घिलिब अ족र वोधिर और आइस्ट और मेंफिए इंवाइट करते हैं उसको कुछ पेमेंट करते हैं अपेमेंट करते हैं इन डेसने आहाल हम लोगे लिए आइसे लिए सब्सक्राइब और क्योंकि पैसा दिया जारा इसले सब्सक्राइब कहां जाएगा पेमेंट साइड ठीक है इसले सब्सक्राइब नेक्स्ट पेमेंट सब्सक्राइब इसलिए यह रिवेंट रिचीप्ट तो रिचीप्ट पेमेंट का डेविट से जाता है और इंकम एंकम एंकम एंक्समेंट अगेंड आगे आगे है तो हुले लोगुफ के लएक तो मैंतेेनेंस ग्राइब ह्हाएं इस प्रहाइब फोर पॉर्फ मीटिंग दे तो डे एक्स्पेंसगेंच होनच कर लोगेंस रोज का इसकी मिंआ घोए उसके लिए मैं ग्रांत मिलता है शाव gaश्य की करते इंकम बंघान एंकमीना इक्स्पेंट एकाउंट में लेकिन अगर वही गवर्मेंट से केपिटल ग्रांट मिला मतलब कोई यह सेट्स खाइदने के लिए मिला है तो इस तरह का आइटम रेसीप्ट पेमेंट का डेविट साइट जाएगा लेकिन एकाउंट में केटी साइट हम लोग नहीं बठाइं मिलते अगले वीडियो में कुछ और कुछ और